सबी दली निताओं की भावनाओं से अपने आपको संबध रखते हुए आपको धन्यवाद देते हैं अभारवेक्ट करते हैं जैसा कि आपके निर्वाचन के समय हम लोगों ने कहा था कि आपका ये कारकाल ये नई परंपराओं का कि अर्थिमानों का कारकाल हो ये हम सभी की शुवहिच्छा थी उसी तरह की आपकी कारशेली है और ये हम सभी लोगों के लिए गर्व की बात है सिमन एक निमेदन है मनी संसदी कारमंत्री कभी कुछ देंगे नहीं वो शास्त्रों में कहा गया है निपस से चित्तम, कर्पनस से वित्तम तो आगे कर नहीं कहेंगे लेकिन स्रीमान इतना विचार दरूर किया जाए कि चार सो तीन विधायक है और इसमें कोई सत्ता पक्ष और प्रतिपक्ष की बात नहीं है अगर सभी लोग कह रहे हैं कि हाँ हमारे छेत्र में पेजल के लिए हैंट पंप की आवश्यक्ता है भले आप सदर में मत घोषणा करिए लेकिन आप जहां से होना है वहाँ इसको अवश्य हम लोगों की बात पहुंचाईए क्योंकि अगर आप से कुछ कहते हैं तो मानी संसदीकार बत्री जी का एक वड़ा ही चुप करा देने वाला एक वक्त तब है कि भुटने के डॉक्टर से जो है दात के दर्द की दवा मांग रहे हो तो हमने का कि या तो दात के डॉक्टर से अपॉइंटमेंट दिलवा दीजिए और या दाद के डॉक्टर से दाद के दर्द की दवा और शिवन जहां तक GST की बात है इतना अवर्ष है कि जो भी हम लोगों के हाथ में विधायक निधी आए वो उतना ही जो है बाहत संदेश जाना चाहिए अलग-अलग दन से GST को लोगों ने जोड़ा है कोई करा 18% हवा चार है तो चार मिलेगा पौने चार मिलेगा जो भी मिले आपकी तरफ से यही आना चाहिए कि इतनी विधायक निधी है और यह हमने या तो GST मुक्त करके पूरा पांच करोड दे दीजिए और नहीं तो चार करोड अगर मिल ला है तो उसको चार ही करोड बताया जाए पाच करोड ना बताया जाए क्योंकि जंता यह समझेगी और यह श्यमन पूरे सदन की भावना है इसके साथे विधान सभा के सभी कर्मचारी सभी अधिकारी आप सब का हमाभार वेक्ष करते हैं शिवन एक मांग छोटी सी सुरक्षा कर्मियों की तरफ से आई है कि जितने दिन सदन चलता है इनको पॉश्टिक आहर बत्ता पुलिस कर्मियों के बराबर दिया जाना चाहिए इस पर आप कर्पा पुरु अ बिशार करें यदि इस weapons हो सके तो बहुत अच्छा रहेगा इनwar उस्भism घ्राइबा बहुत अच्छा रहेगा इन्ही शबदों के साथ आप सब्दों के सब्दों को अधिकार ने ना अअ ये ये से हम लोग नहीं समझ पाई जी एस्टी हैंट पंद या हम लोग ये सुरक्षा कर्मियों बाला जी जी मानने मानने देख जी मैं मैं सभी आधेन संस्देकार मंत्री जी से और अपने आने सभी सम्मानित जलिय निताओं से भी अपने आपको संबत करता हूँ और रद्यग्य संचेप में इतना कहूँ कि आपने वास्तों में इस अपने कारिकाल में जो अपने किर्टिमान आप फापित एकाई करके करते जा रहे हैं यह आने वाले दिनों में जो लोग लाइब्रेरी में जाके अध्यान करेंगे तो निश्चित लूप से आपकी किर्टि को देख करके कि आपके द्वरा किये गए इस विधान सभा में कारियों को देख करके आप जहां भी रहेंगे आपकी सम लोग साराना करेंगे और अब मने अध्यक जी इस तरह से आप हम सबकी हमेशा हम सबके लिए सुपकामना देते रहते हैं हम सबकी भी सुपकामना है या पीससे भी और आगे जाएं custe Guru है और तमाम हो चुकि हमारे सभी अनly हम रिपीट मत करिएगा नहीं कोई रिपीट नहीं करूँगा देंगे मानि मंत्री गण भी है और तुकि मैं अपने तरब से या नि अपने सभी समानी सदस्यों के तरब से भी प्रस्ट पहर में तमाम कुछ नोग जोग हो जाती है उसके लिए छमा मिचाते हैं अधेक जी रिप कोई भी पिछले दिनों में जो एक बार जो भी छुट गई है आप उसे वाकिब भी हैं उस बात को हमने ही उठाया था नेता सदन उसमें हमारे हम लोग नेता सदन जी मौझूद थे और हमने कहा कि जब आप मेंबर आप पार्लेमेंट थे और जब इसी तरह से सभी बानिया लोग सबा सदस्यों की जब बात आई तो इस स्विकर सामने कमेटी बनाया उस कमेटी में नेता सदन महुदे को ही केर्मेंट बनाया था तो मैंने कहा कि देखी हम बड़ी हमारे मीडिया गैलरी में मीडिया के लोग बैठे रहते हैं हम यहाँ पे सभी विधायक अपने विक कमेटी बन जाएगी और वह कमेटी अपना नीड़े देगी हमाने लिए प्राइज इंडेक्ट से जोड़ दें या जिससे भी जो एक बना के जोड़ देंगे मुझे लगता है कि आज जो वेतन भत्ते जो भी मिल रहे हैं मुझे लगता है किसी के उससे दीजल के भी काम नहीं चल पा रहे हैं इसलिए संस्दे कारमत्री जी आपसे आगरा है कि ये बात चुकी कमेटी बन चुकी थी एक बार आप आप चुकी आपके पास अच्छी कला है ब्रीफ करने की और आप ब्रीफ करके उस बात को फिर पुनर जीवित करा सकते हैं ये तो हम लोग जानते हैं बह ये एक आदमी के लिए नहीं है इसके मैं चाहता हूं कि कुछ समित्री को फुनर जीवित करके और आप ये उसके अध्यक्त हैं तो मुझे लगता है कि उन नीड़े आज जाएगा तो सब के लिए बेहतर होगा अध्यक जी इसे के साथ मैं अपनी बात समाब करता हूं मैं प के लिए आपको बढ़ाई एक और सी पारिसाही थी ये जो हमारे जो चतुर्स क्लास वाले हैं उनका चुकी साड़े तेरह हजार रुप्या चुकी वेत्रन है अगर एक हजार बहां कर दिया जाए तो इस तरह होली में कुसी कुसी चले जाते हैं बहुत और धन्यबाद जिनांग पीस सब्रवरी से शुरू हुआ इस सदन में इस सत्र में आज बोल चुके हूँ